हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे। गाइस आज का टॉपिक कमाल का है, बहुत अच्छा टॉपिक है और मैं बहुत खुश हूँ कि इस तरह की टॉपिक मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। सारे प्रॉब्लम, सारे कंफ्यूजन आपको ख़त्म हो जाएगा Gamca के रिगार्डिंग। Gamca मेडिकल जो एक कंफ्यूजन होता है उसके दिमाग में, बहुत सारे क्वेश्चन होता है कि पता नहीं मेरा मेडिकल अनफिट होगा या फिट होगा, बचपन में मुझे ये हुआ था, मुझे कभी एक्सीडेंट हुआ था, मेरे सीने में दर्द रहता है, मुझे खांसी रहती है, मुझे बार बार ये हो जाता है, वो हो जाता है, दिस डैट, ये सब चीज़ें हैं। आज सारे चीज़ों का सोल्यूशन लेके आया हूँ, ठीक है ना, जिसका नाम है pre medical. Pre medical के रिगार्डिंग मैं बात करता हूँ, ठीक है। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले आपको बता दूं कि वीडियो बनाने के लिए बहुत सारा रिसर्च की ज़रूरत होती है, एक जेन्युइन जानकारी की ज़रूरत होती है, एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है। ऐसे मैं आके आप लोगों के सामने कुछ भी नहीं बोलता हूँ। जो भी मैं बोलता हूँ उसका, उसके पीछे कुछ तथ्य होता है, उसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक होता है। मैं कभी भी मैं वीडियो नहीं बनाऊँगा ये चलेगा, बट रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मैं कभी नहीं दे सकता हूँ, ठीक है ना। आपको मैं कोशिश करता हूँ कि जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दूँ, तो ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि मैं फ्यूचर में और भी अच्छा, इससे भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन का कुछ मैं आपको जो भी मार्केट में दिखेगा मैं दूंगा। और ये आप यकीन करो कि इस चैनल पे जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है एक जेन्युइन इंफॉर्मेशन है। तो आइए शुरू करते हैं गाइज। गाइज अक्सर हम देखते हैं कि जब हम स्ट्रगल करते हैं, जब हम कहीं बाहर किसी भी Gulf country के लिए, विदेश के लिए जब हम काम कराने जाते हैं, उससे पहले जब हमारा वीज़ा प्रोसेस से जब होने लगता है तो एक मेडिकल को हमको फेस करना होता है, जिसको Gamca मेडिकल बोलते हैं। और Gamca मेडिकल बहुत ही सेंसिटिव होता है। It means कि इतना सेंसिटिव होता है कि अगर बॉडी में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आपका मेडिकल अनफिट हो सकता है, उस पर अनफिट का स्टाम्प दे देंगे। और अनफिट होने के बाद आपको तो पता ही है कि कितना दिन बैंड हो सकता है, क्या हो सकता है, ये एक अलग टॉपिक है। तो अब आपको कर, आप कैसे पता करें कि हमारा मेडिकल अनफिट है या फिट है? तो उसके लिए एक प्री मेडिकल आता है, ये बहुत कम लोगों को पता है, होता है। आपको करना यह है कि अगर आपको डाउट्स है कि आपके बॉडी में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, आप कभी बीमार हुए थे, आपको खांसी रहती है, या आपको ऐसा कभी इन फ्यूचर कभी आपका जो पास्ट है उसमें कभी आपको टीबी हुआ था, तो आपको डाउट है कि हमारा मेडिकल अनफिट हो सकता है, तो उसके लिए आप किसी भी मेडिकल सेंटर में जाइए और एक प्री मेडिकल करा लीजिए। प्री मेडिकल उसी को बोलते हैं। पहले पहले एक मेडिकल करा लें, यानी कि जब आपका वीज़ा जब आप लेकर जाएंगे, ओरिजिनल जब मेडिकल कराएंगे, उससे पहले सेम होता है ओरिजिनल मेडिकल और प्री मेडिकल का प्रोसेस और फीस सेम लगता है, पैसा आपको उतना ही लगेगा जितना ओरिजिनल मेडिकल लगता है उतना ही पैसा लगेगा ऑलमोस्ट। लेकिन आपको इसमें अगर आप अनफिट हो जाते हो तो आपको ब्लैक लिस्ट नहीं किया जाएगा तीन महीना, छः महीना, नौ महीना के लिए। नाइन मंथ्स, सिक्स मंथ और थ्री मंथ्स आपको ब्लैक कर सकती है, ब्लैक लिस्ट कर सकती है डॉक्टर। थ्री मंथ तो होना ही होना, ये तो हंड्रेड परसेंट है। तो आप ब्लैक लिस्ट ना हो इसके लिए आप प्री मेडिकल करा दो। किसी भी मेडिकल सेंटर पे जाएंगे आप, मेडिकल का जो चार्ज होता है आप पे कीजिए और वो बोलिए कि सर मुझे एक प्री मेडिकल करके टेस्ट करना है कि मैं अपना रिपोर्ट देखना चाहता हूँ कि मैं फिट हूँ कि अनफिट हूँ। तो आपको एक पेपर बना देगा प्री मेडिकल के रिगार्डिंग और जाकर आप प्री मेडिकल करा लो और आप संतुष्ट हो जाओ। देखो संतुष्टि बहुत बड़ी चीज़ है, अगर आप संतुष्ट हो गए तो ठीक हो, सब कुछ ठीक है। तो अब आपके दिल में कहीं ना कहीं एक डर सा बना रहता है कि पता नहीं मैं पास हो जाऊंगा, फेल हो जाऊंगा, फिट होऊंगा, अनफिट होऊंगा, क्या होगा नहीं होगा। आप उससे पूछते हो, उससे पूछते हो, एक डर का माहौल, एक डर आपके दिमाग में रहता है। तो उस डर को निकाल कर फेंक दो आप, ठीक है ना। आप डर के निकाल कर फेंक दो और जाके चुपचाप एक मेडिकल करा लो, प्री मेडिकल। किसी भी मेडिकल सेंटर पे आप करा सकते हो, आप Gamca medical सेंटर पे करा सकते हो, जहाँ पे नॉर्मल होता है वहाँ पे करा सकते हो और करा कर चेक कर लो। तो इतना सा बात बताना था, बहुत छोटी चीज़ मैं शॉर्टली बताया हूँ, लेकिन बहुत बड़े इन्फॉर्मेशन है। आपको पता नहीं होगा शायद, या आपको पता होगा तो और भाइयों को जो देख रहे हैं हमारे वीडियो, बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। हर चीज़ हर किसी को पता नहीं होता है। तो मेरा काम यही है कि आपको सही जानकारी दें और आपकी जिम्मेदारी है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है ना। कोई अच्छी चीज़ अगर है तो उसको सपोर्ट करना चाहिए, तो आप लोग सपोर्ट कीजिए इस चैनल को, ताकि मैं भी आने, आने वाले फ्यूचर में, इन फ्यूचर में आपको अच्छा वीडियो दे सकूं। अब रह गई बात कि ये मेडिकल का, तो मेडिकल के रिगार्डिंग मैं बहुत Gamca मेडिकल के रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया है, मेरे प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर लीजिए, देख लीजिए। और ये प्री मेडिकल ये फर्स्ट टॉपिक था, मैंने आज बनाया है और I hope कि आपको समझ आ गई होगी। सिंपल चीज़ है, अगर आपको डाउट है तो आप मेडिकल सेंटर जाइए और डॉक्टर को बोलिए कि मुझे प्री मेडिकल करना है, करके दे देगा, आप चेक कर लीजिए। अगर फिट है तो आप बिंदास हो जाइए, आपका मेडिकल ठीक है, आप आगे ओरिजिनल मेडिकल करा सकते हैं, वीज़ा प्रोसेस के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। तो ये मुझे बताना था, I hope आप समझ गए होंगे और, और सब ठीक है। और आप ठीक रहिए, अपने फैमिली का ख्याल रखिए और दूसरों का भी ख्याल रखिए, ठीक है ना। आप अपने फैमिली का ख्याल रखेंगे और दूसरा दूसरे का ख्याल रखेगा, तभी हमारा समाज ठीक होगा। आज लॉकडाउन और बीमारी का जो माहौल चल रहा है इसमें, बट don't worry, ये सब कुछ खुलेगा, नॉर्मल होगा और आपका सऊदी, कुवैत, ओमान, बहरीन जहाँ के भी जाने के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, आप प्रिपरेशन करते रहिए।